Hello students, how are you? I hope you all are fine. Today we will start our first chapter, that is crop production and management. इस chapter में आज हम पढ़ेंगे कैसे हम crops की production करते हैं, उन से related management की सारी की सारी चीजों के बारे में आज हम इस chapter में पढ़ेंगे. तो पहले हम जानते हैं, इस chapter में हम किन चीजों के बारे में पढ़ेंगे, पहले हम पढ़ेंगे agriculture के बारे में, agriculture क्या होता है, वोट इस एग्रिकल्चर, तो एग्रिकल्चर, तो यह definition थी, एग्रिकल्चर की, agriculture मेंली होता क्या है, एग्रिकल्चर, human की needs को fulfill करने के लिए, जो भी चीज़े क्या होती है, cultivated होती है, उन्हें हम कहते हैं, agriculture, चाहे वो plants की help से हो, और चाहे वो animals की help से हो, Now, what is crop, what is crops, crops क्या होती है, crops के types क्या होते है, सबसे पहले हम जाते है, crops क्या होती है, crops means, when plants of same kind are grow on a large scale, they are called crops, जब क्या होते हैं, किसी भी एक kind के plants को, हम large scale में, आप अपने घर में, suppose that आपने क्या करें, कुछ plants grow करें, तो वो crops नहीं है, crops क्या है, crops production के लिए, हमें बहुत vast area, बहुत बड़े area के जुरूत होती है, जिसमें हम same kind के, क्या कर सकते हैं, planting कर सकते हैं, तो उसी को हम क्या बोलेंगे, crops बोलेंगे, जैसा कि आप लोग आजकल अपने, आसपास में देख भी रहोंगे, जो game हो है, जो wheat है, उसकी cropping भी harvesting हो रही है, तो इसलिए हम पढ़ते है, types of crops, types of crops क्या होती है, हमारे पास, जो types of crops है, वो है 3, कौन कौन सी है, तीन types of crops है, पहली है, खरीफ crops, दूसरी है, रवी crops, हम एक एक करके, तीनों के वारे में पढ़ेंगे, पहली, जो है, खरीफ crops, खरीफ क्रॉप क कौन सी crops होती है, खरीफ crops को हम मौन्सुन crops भी बोलते हैं, खरीफ crops को मौन्सुन crops भी बोलते हैं, खरीफ crops जो होती है, वो planted होती है, जून में, मतलब उसको हम क्या करते हैं, इसको हम बोते हैं, जून में, इसको हम harvest करते हैं, किसी भी crop को complete होने में, from the plantation to the harvesting, हमें उसमें at least 4 करते हैं हार्वेस्ट करते हैं किसमें औक्टूबर में और हम उसे प्लांटेशन करते हैं जून में तो इसमें फाइव फॉर और फाइव मंत का टाइब लगता है तो इसकी में एक्जामपल्स जो होते हैं करिफ क्रॉप की को इसको याग कर लीजेगा 6 अमारे क्रॉप्स आता है रवी क्रॉप्स कौन क्या करते हैं कब रवी क्रॉप्स को विंटर सीजन क्रॉप्स भी बोलते हैं इसको हम हार्वेस्ट करते हैं एप्रेल मन्त में जैसे कि हमारा यह एप्रेल मन्त चल रहा है तो आप देखे रहे होंगे कौन-कौन सी क्रॉप्स जो है तो इसके में एक्जाम्पल्स होते हैं वीड पीज एंड ग्रावन नट्स एक्सेक्टरा ओके